क्लास आज हम लोग पढ़ेंगे accountancy में फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस चैप्टर, यानी कि चैप्टर नंबर टू। अगर आपने इसका पहला चैप्टर पूरा का पूरा अच्छे से रिवाइज कर लिया है, पहला चैप्टर कराया था मैंने जिसके अंदर हमने पढ़ा था financial statements होती क्या हैं। तो मैंने कहा था किसी भी कंपनी की जो बैलेंस शीट है, कंपनी की जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है जिसको हम लोग इनकम स्टेटमेंट या स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल बोलते हैं, उसका नोट्स टू अकाउंट और कैश फ्लो स्टेटमेंट, वो सारी चीजें होती हैं क्लास कंपनी की financial statements जो कंपनी बनाती है किसके लिए क्लास, यूजर्स के लिए। और financial statements के जो यूजर्स हैं वो इंटरनल यूजर हैं और एक्सटर्नल यूजर। बच्चों क्लास इंटरनल यूजर पता है ना क्लास आपको कौन कौन होते हैं? कंपनी के अंदर के जो लोग हैं वो इंटरनल यूजर है और कंपनी के बाहर के जो लोग हैं वो एक्सटर्नल यूजर है। इंटरनल कौन कौन होता है क्लास? एक तो ओनर है यानी कि शेयर होल्डर्स है, एक तो ओनर है, दूसरा है मैनेजमेंट, और तीसरा जो हमने बताया था लास्ट क्लास में जो इंटरनल यूजर है वो था एम्प्लॉइज। तो ये सब लोग इंटरनल यूजर हैं, कंपनी के financial statements का यूज करते हैं। और जो एक्सटर्नल यूजर है वो बहुत सारे लोग थे, लाइक क्लास एक्सटर्नल यूजर के अंदर बैंकर्स थे, गवर्नमेंट थी, रिसर्चर्स थे, क्रेडिटर्स थे, पोटेंशियल इन्वेस्टर्स थे या इन्वेस्टर्स थे। तो ये सब लोग एक्सटर्नल यूजर है। तो हम लोगों ने पढ़ा था कि इंटरनल और एक्सटर्नल यूजर कौन-कौन होते हैं financial statements के अंदर। हाँ गुड। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस। बच्चों ये एनालिसिस का मतलब क्या है कि किसी भी financial statements को स्टडी करना ताकि हम बेटर रिजल्ट निकाल सकें, बेटर कंक्लूजन डिराइव कर सके financial statements को स्टडी करके। यानी कि अब हम financial statements को स्टडी करना सीखेंगे। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर क्लास छोटा सा चैप्टर है, ज्यादा कुछ इसके अंदर है नहीं। जो जो मेन मेन चीज है मैं क्लास की पॉइंट बना दूंगा इस चैप्टर के मेन मेन चीज के। अब उन उनको कॉपी में जरूर लिख लेना क्लास, उनको आप जरूर याद कर लेना। बाकी सब चीजें क्लास भले ही हो चाहे ना हो, जो इंपॉर्टेंट चीज है वो आप लोग क्लास जरूर याद कर लेना अच्छे से। सबसे पहली बात है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज करने के टूल्स कौन-कौन से हैं। तो टूल्स और technique for financial statements analysis. तो financial statements को एनालाइज करने के लिए, स्टडी करने के लिए जो हमारे पास टूल है वो सबसे पहला टूल है क्लास, सॉरी टूल है कंपैरेटिव statements. क्लास जो थर्ड चैप्टर है हमारा वो है कंपैरेटिव और कॉमन साइज। थर्ड चैप्टर के अंदर से प्रैक्टिकल चालू हो जाएगा। ये पहला और दूसरा चैप्टर जो था वो थियोरी का था, तो आज भी पूरी क्लास थियोरी की रहने वाली है। अगली क्लास से हमारा पूरा का पूरा जो चलेगा वो न्यूमेरिकल चलेगा, हम कैलकुलेशन सीखेंगे और आगे चलता रहेगा बिल्कुल इजीली। अब कंपैरेटिव statements क्या होता है, जब क्लास हम लोग किसी कंपनी के, मान लो क्लास एक्स लिमिटेड है, एक्स लिमिटेड को वाई लिमिटेड से कंपेयर करते हैं तो उस सिचुएशन में जो स्टेटमेंट्स बनाए जाते हैं, चाहे वो इनकम स्टेटमेंट हो चाहे वो बैलेंस शीट हो, तो उस स्टेटमेंट को बोलते हैं comparative statement which is made for comparison. जब क्लास आप कंपेयर करते हो तो जब एक कंपनी अपनी अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को दूसरी कंपनी के साथ कंपेयर कर रही है तो उसको बोलते हैं इंटर कंपैरिजन। ध्यान रखना, रिलायंस टाटा से कंपेयर कर रहा है, एचसीएल इंफोसिस से कंपेयर कर रहा है, एसेंचर विप्रो से कंपेयर कर रहा है, जेपी एलएनटी से कंपेयर कर रहा है। तो जब एक कंपनी इंडस्ट्री के दूसरी कंपनी से कंपेयर करती है अपने financial statements को, तो उसको बोलते हैं क्लास इंटर कंपैरिजन। और अगर रिलायंस खुद अपने 2018 के डेटा को 2019 के स्टेटमेंट से कंपेयर करता है तो क्लास उसे बोलते हैं इंट्रा कंपैरिजन। इंट्रा मतलब क्लास एक ही कंपनी है, ईयर दो है, और इंटर मतलब क्लास क्या है, अलग अलग कंपनी ही अलग अलग है। एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड से कंपेयर कर रही है तो वो इंटर है, और एक्स लिमिटेड एक्स लिमिटेड के ही मतलब अपनी ही कंपनी के पुराने ईयर से कंपेयर करते हैं। जैसे आप अपना रिजल्ट अपने पास्ट रिजल्ट से कंपेयर करते हो तो वो इंट्रा है, लेकिन आप अपना रिजल्ट अपने दोस्त के रिजल्ट से कंपेयर कर रहे हो तो वो इंट्रा है, ओके सॉरी इंटर है। तो कंपैरेटिव स्टेटमेंट क्या होता है क्लास, हम लोग कंपैरेटिव बैलेंस शीट बनाते हैं, कंपैरेटिव इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं, जहां हम दो साल के फिगर को, दो साल के डेटा को क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। That is called comparative statement. Next है common size statement. Common size statement में क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ, क्लास समझना बात को। कॉमन साइज स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे समझेंगे, हालांकि अगली क्लास में तो हम डिटेल में जाने ही वाले हैं, हम वो चैप्टर ही पूरा पढ़ेंगे। तो हम अगर बात करें कॉमन साइज क्या है, देखो अगर मेरे पास 10 करोड़ की एसेट है, अगर मेरे पास 10 करोड़ की टोटल असेट है जिसमें से फिक्स असेट है 3 करोड़ की, तो मैं इस 10 करोड़ को 100% मान लेता हूं कि ये 100% है, टोटल असेट है। तो इस टोटल असेट का जो ये फिक्स असेट है वो 30% है, यानी मैं ये कह सकता हूं कि मेरी जो टोटल असेट है उसका 30% जो है वो फिक्स असेट है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट जो है वो 40% है, मान लो 4 करोड़ रुपए, तो मैं ये कह सकता हूं कि मेरी जो इन्वेस्टमेंट है वो टोटल असेट का 40% है। तो जो कॉमन साइज स्टेटमेंट होता है उसमें क्या होता है, हम टोटल असेट को 100 मान लेते हैं, 100%, और फिर हम देखते हैं कि उसका कितना परसेंट टोटल असेट का, कितना परसेंट फिक्स असेट है, टोटल असेट का कितना परसेंट करंट असेट है, कितना इन्वेस्टमेंट है। फिर करंट असेट के भी अंदर हम जाते हैं, लाइक ट्रेड रिसीवेबल कितना है, शॉर्ट टर्म लोन एडवांसेस कितना है। तो ये सारी चीजें जो हैं हम लोग देखते हैं, इसको बोलते हैं कॉमन साइज स्टेटमेंट।
तीसरा है रेशियो एनालिसिस, जो हम थर्ड चैप्टर के बाद पढ़ेंगे, फोर्थ चैप्टर, जहां पे हम अलग-अलग अकाउंटिंग कंपोनेंट्स का रेशियो बनाते हैं, चाहे वो करंट रेशियो हो, चाहे वो क्विक रेशियो हो, डेट इक्विटी रेशियो हो, आरओआई हो, जीपी रेशियो हो, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो हो, क्रेडिटर टर्नओवर रेशियो हो, या क्लास कोई भी ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो, कोई भी रेशियो आप पढ़ रहे हो, आईसीआर या प्रोप्राइटरी रेशियो, वो सारी रेशियो जो है वो कहीं ना कहीं हमें दो अकाउंटिंग कंपोनेंट्स के बीच में कंपैरिजन करना सिखाता है। अगर मैं देखूं कि कोई कंपनी जल्दी बंद तो नहीं हो जाएगी, तो उसकी सॉल्वेंसी, उसकी सॉल्वेंसी को देखने के लिए करंट रेशियो स्टडी करते हैं। लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी को रेशियो देखने के लिए हम उसका डेट इक्विटी रेशियो स्टडी करते हैं। कंपनी प्रॉफिट कितना कमा रही है, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो चेक करते हैं। कंपनी क्लास रिटर्न कितना कमा रही है इन्वेस्टमेंट पे, आरओआई चेक करते हैं। यानी कि अलग-अलग रेशियो को पढ़कर हमें कंपनी की, आ, अलग-अलग इंफॉर्मेशन का पता चलता है, जिससे हम लोग क्लास एनालिसिस करने में हमारी मदद मिलती है। और लास्ट है क्लास कैश फ्लो स्टेटमेंट। आपको ऐसा लगेगा कि चैप्टर के नाम ही लिखवा रहा हूं मैं आपको, तो चैप्टर के नाम है कंपैरेटिव, कॉमन साइज, रेशियो और कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये सारे के सारे टूल्स हैं। तो क्लास फटाफट जरा कॉपी में लिख लो, tools for analysis of financial statements. तो financial statements को एनालिसिस करने के लिए जो टूल है वो सबसे पहला क्या है, comparative statements, common size statements, ratio analysis और कैश फ्लो स्टेटमेंट। आप ध्यान रखना कि किसी भी कंपनी के financial statements को एनालाइज करने के लिए ये चार टूल है हमारे पास। और आपको अगर याद हो तो अगर आपके स्कूल वालों ने आपको प्रैक्टिकल का वर्क दिया हो, प्रोजेक्ट का वर्क दिया हो, फाइल आपको दी हो, तो फाइल में वो कहते हैं किसी कंपनी का डेटा लो और डेटा लेने के बाद उस कंपनी का कैश फ्लो बनाओ, उस कंपनी का कंपैरेटिव, कॉमन साइज, ये सारी चीज़ें बनाओ। तो इन्हीं को बोलते हैं class tools for financial statements analysis, यानी कि financial statements को स्टडी करने के लिए ये सारे के सारे क्लास टूल हैं। देखो कॉमन साइज क्या है कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आपकी टोटल असेट मान लो 10 लाख है, आपके पास टोटल असेट 10 लाख है, जिसमें से फिक्स असेट आपका 3 लाख है, इन्वेस्टमेंट है 4 लाख का, करंट असेट है 3 लाख का। तो ये जो फिक्स असेट है ये टोटल असेट का कितना परसेंटेज है, 30%। ये इन्वेस्टमेंट टोटल असेट का कितना परसेंटेज है, 40%। और ये जो टोटल असेट का करंट असेट कितना परसेंट है, 30%। क्लास इस चीज को बोलते हैं क्लास कॉमन साइज स्टेटमेंट, जहां पे हम लोग टोटल असेट को बेस मान लेते हैं बैलेंस शीट को बनाते वक्त, हमारा टोटल असेट बेस है।
फिर उसका परसेंटेज देखते हैं कि भाई लैंड कितना परसेंट है, बिल्डिंग कितना परसेंट है, फर्नीचर कितना परसेंट है, स्टॉक कितना परसेंट है, डेटर कितना परसेंट है, कैश कितना परसेंट है। तो जिसको भी आपने निकालना है, मान लो फिक्स असेट आपका तीन लाख का है, टोटल असेट दस लाख का इंटू हंड्रेड, ये फॉर्मूला यूज करेंगे और परसेंटेज पता पड़ जाएगा। हम जो फिगर्स हैं उनको परसेंटेज में कन्वर्ट कर देंगे। तो इसको बोलते हैं कॉमन साइज स्टेटमेंट। और जब हम थर्ड चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको और बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा, डोंट वरी। अभी तो बस आपने क्लास इतना ध्यान रखना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस को मेजर करने के लिए ये चार टूल है आपके पास, comparative, common size, ratio analysis और कैश फ्लो स्टेटमेंट। क्लियर है यहाँ तक? आप क्लास की डेफिनेशन चेक कर लो, इतना बड़ा लिखना नहीं है एग्जामिनेशन में, तो बहुत छोटा सा ही लिखना है आपको। आप चेक करो क्या है, कॉमन साइज स्टेटमेंट, यानी कि कॉमन साइज स्टेटमेंट के अंदर क्लास चाहे कॉमन साइज बैलेंस शीट हो, चाहे class common size income statement हो, तो common size statements means statement in which individual item of financial statements of two or more year are placed side by side and thereafter converted into percentage. तो हमने क्या किया, कुल मिला के हमने क्या किया कि हर एक इंडिविजुअल आइटम को परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया, टेकिंग अ कॉमन बेस। और कॉमन बेस किसको मानते हैं? कॉमन साइज बैलेंस शीट की अगर बात करें तो टोटलिंग को बेस मानते हैं, और इनकम स्टेटमेंट में हम लोग रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को बेस मानते हैं। ये लिखा हुआ है। जब चैप्टर क्लास पढ़ लोगे ना थर्ड चैप्टर, तो इसे पढ़ाने की मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी, आप आराम से कर लोगे, डोंट वरी। तो कुल मिला के कॉमन साइज स्टेटमेंट में क्या होता है, बैलेंस शीट की हर एक आइटम को परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया जाता है। बैलेंस शीट के हर एक आइटम को हम क्या करते हैं, परसेंटेज में कन्वर्ट कर देते हैं। अब परसेंटेज में तो किसका परसेंटेज, किसको बेस लेंगे, तो अगर हम बैलेंस शीट बना रहे हैं तो बैलेंस शीट में जो हमारा बेस होता है वो होता है class total. Common base taken as total asset और टोटल इक्विटी। देखो टोटल असेट तो वैसे भी टोटल लायबिलिटी के बराबर होता है, तो आप टोटल असेट को ले लो बेस, चाहे टोटल लायबिलिटी को ले लो, बात तो बराबर है। और in case of common size balance sheet और in case of revenue from operation जो है वो in case of common size statement of P and L. तो कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट में हम लोग किसको बेस मानते हैं, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को, और बैलेंस शीट में किसको बेस मानते हैं, टोटलिंग को। सो नेक्स्ट यहाँ पे <clears throat> देखो types of financial statement analysis. Financial statement analysis के टाइप्स क्या क्या है, मैं लास्ट में आपको ये बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चंस जो है एग्जामिनेशन में आ सकते हैं इस चैप्टर से और आज तक कौन से क्वेश्चन आए हैं। तो ये जो टॉपिक है क्लास, ये ना के बराबर पूछा जाता है, ये क्लास पूछा ही नहीं जाता है किस टाइप के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालिसिस किया जाता है। हालांकि मैं बता देता हूँ क्लास बुक में दे रखा है। तो पहला है एक्सटर्नल एनालिसिस। जब एक्सटर्नल मेंबर जो होते हैं, जिनके पास कंपनी की डिटेल चीजें नहीं होती हैं, उनकी जो एनालिसिस होती है that is called external analysis.
External analysis is conducted by those who do not have access the detailed record of an enterprise and therefore have to depend on published account. तो जो कंपनी भेजती है, मैंने आपको बताया ना क्लास, कंपनी financial statements को भेजती है, even class company auditor report को भेजती है, किसको क्लास? शेयर होल्डर्स को। तो क्लास उन्हीं से वो लोग जो भी रिजल्ट निकालते हैं, जो भी एनालिसिस करते हैं, that is called external analysis. Company के अंदर के लोग कंपनी को ग्रो कराने के लिए जो एनालिसिस करते हैं, इनके पास डेटा ज्यादा होगा। भाई कंपनी के बाहर वालों के पास इतना डेटा नहीं होगा, लेकिन कंपनी के अंदर के जो लोग हैं उनके पास काफी डेटा होगा, काफी इंफॉर्मेशन होगी उनके पास अंदर तक की इंफॉर्मेशन। तो क्लास वो उस इंफॉर्मेशन से जब क्लास एनालिसिस करते हैं, that is called internal analysis. Clear है यहाँ तक? तो सिंपल है क्लास, एक्सटर्नल एनालिसिस जो है वो आउटसाइडर द्वारा किया जाता है, लाइक क्रेडिटर द्वारा। अगर मान लो कोई क्रेडिटर है, वो हमें लोन देना चाहता है, यानी हमें उधार वो सामान बेचना चाहता है, तो वो जो एनालिसिस करेगा that is called external analysis. लेकिन इंटरनल एनालिसिस मैनेजमेंट, भैया सेल क्यों नहीं हो रहा, हमारा प्रोडक्ट क्यों नहीं बिक रहा, हमारा प्रोडक्ट गर्मियों में ज़्यादा क्यों बिक रहा है, सर्दियों में ज़्यादा क्यों नहीं बिक रहा, तो गर्मियों में अगर ज़्यादा बिक रहा है, सर्दियों में कम बिक रहा है, सर्दियों में सेल कैसे बढ़ाएंगे, तो ये जो एनालिसिस कंपनी के अंदर के लोग करते हैं that is called internal analysis. बच्चों इस टॉपिक से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, हॉरिजॉन्टल और डायनामिक। तो क्लास ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान समझना, कभी भूलने नहीं दूंगा आपको, मेरी बात ध्यान सुनो बच्चों। हॉरिजॉन्टल को ही डायनामिक एनालिसिस बोलते हैं। शॉर्टकट में अगर मैं बोलूं तो एचडी, जैसे एचडी मूवीज देखते हो ना क्लास आप, तो ये एचडी है, हॉरिजॉन्टल यानी कि डायनामिक। और वर्टिकल मतलब क्या होता है क्लास? स्टैटिक। अब ये है क्या, ये तो मैंने आपको रट्टाफिकेशन लगवाया एचडी, लेकिन अगर आप एचडी को हटा दो तो आप बात को ध्यान समझना। अच्छा हॉरिजॉन्टल मतलब क्या होता है क्लास? ऐसा, ये हॉरिजॉन्टल होता है, ये समझ रहे हो बात को, ये हॉरिजॉन्टल होता है इस तरीके से। अच्छा वर्टिकल क्या होता है? वर्टिकल ऐसा होता है, ये हॉरिजॉन्टल है और ये क्या है क्लास? वर्टिकल, और ये क्या है? हॉरिजॉन्टल। ओके, तो जो पोल है वो वर्टिकल है। तो लिखा है कि this analysis is made to review and analyse the financial statement of number of years time series analysis. यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में नंबर ऑफ ईयर लेते हैं, लाइक 2015 लेंगे, 16 लेंगे, 17 18, हालांकि 2 साल का लेते हैं, लेकिन अगर 2 साल से ज्यादा का हम लोग ले रहे हैं स्टेटमेंट्स, तो भैया ये तो हॉरिजॉन्टल एनालिसिस हो गया, जहां पे हम टाइम सीरीज लेते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स लेते हैं क्लास, कई सालों का जो डेटा है financial statements हम उसको कंपेयर करते हैं, इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल। और यहाँ पे कई सालों की इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, that is called, इसीलिए ये बन जाता है डायनामिक। क्लियर है यहाँ तक? It shows comparison of financial statement of several year, several year against chooses, uh, chosen the base. तो जो भी बेस है उसको चूज करके हम लोग क्या करते हैं, कई सालों का स्टेटमेंट बनाते हैं, इसको बोलते हैं क्लास हॉरिजॉन्टल या डायनामिक एनालिसिस। अच्छा वर्टिकल मतलब स्टैटिक, स्टैटिक मतलब क्या है, जहां पे हम एक ही साल का लेते हैं, this analysis is made to review and analyse the financial statement of one year only. अगर सिर्फ एक ही साल का हमने लिया है, सिर्फ वन ईयर का लिया है 2020 का, तो इसको बोलते हैं क्लास स्टैटिक। यहाँ पे अलग-अलग नहीं है। डायनामिक मतलब जो चेंज होता है, स्टैटिक मतलब जो चेंज नहीं होता, जो रिजिड है। तो ये स्टैटिक जो होता है क्लास वो होता है वर्टिकल, और जो ये हॉरिजॉन्टल है इसमें कई साल का लेते हैं तो ये होता है डायनामिक। तो आपने ध्यान रखना है चार तरह की एनालिसिस है, बताओ कौन कौन सी। सबसे पहला है एक्सटर्नल, बाहर वालों के लिए, क्रेडिटर्स के लिए, और इंटरनल क्या होता है क्लास, इंटरनल मेंबर जो मैनेजमेंट है वो एनालिसिस करते हैं। हॉरिजॉन्टल यानी कि डायनामिक, जहां पे कई सालों के financial statements को कंपैरिजन किया जाता है, जबकि अगर आप एक साल के financial statements को कंपेयर करते हो एक ही साल का, दैट इज कॉल्ड वर्टिकल या स्टैटिक एनालिसिस। क्लियर है क्लास यहाँ तक? हम लोग एक ही जो ईयर है उसी का हम लोग क्या करते हैं, डेटा लेते हैं और उसी को क्लास एक ही डेटा के फाइनेंस, मतलब एक ही ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रिव्यू करते हैं, क्लास को चेक करते हैं। क्लियर है यहाँ तक? हॉरिजॉन्टल और डायनामिक एनालिसिस जो है वो आपने ध्यान रखना। हॉरिजॉन्टल को बोलते हैं डायनामिक और वर्टिकल जो होता है क्लास वो हमारा होता है स्टैटिक। ओके, इसका डिफरेंस जो है वो आप लोग क्लास पढ़ लेना, हालांकि एग्जामिनेशन में चांसेस जो है वो ना के बराबर है आने के, तो आप आराम से इसको पढ़ सकते हो, आपको आराम से समझ भी आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, अब आते हैं इंट्रा फर्म। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। जब एक्स लिमिटेड, क्लास देखो मान लो ये है, यहाँ पे एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, ये अपने 2016 के डेटा को 17 से, 17 को 18 से, 18 को 19 से, 19 को 20 से अपने डेटा को जब कंपेयर करती है तो इसको बोलते हैं इंट्रा फर्म कंपैरिजन। जब एक कंपनी अपने ही financial statements को कंपेयर करती है, इस साल के financial statements को पिछले साल के फाइनेंशियल स्टेटमेंट से कंपैरिजन करती है, तो इसको हम लोग बोलते हैं इंट्रा कंपैरिजन। क्लियर है? और जब कोई कंपनी, जब क्लास कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी से अपना कंपैरिजन करती है, that is called inter comparison. तो इंट्रा कंपैरिजन में क्या होता है कि एक्स लिमिटेड जो है वो एक्स लिमिटेड के ही अपनी ही कंपनी के, भैया मेरा पास्ट परफॉर्मेंस कैसा है, मैंने पहले क्या किया था, पहले क्या स्ट्रेटजी अपनाई थी, पहले कितना ग्रोथ रेट था, पहले कितना नेट प्रॉफिट था, अब कितना है, तो ऐसा कंपैरिजन होता है तो उसको बोलते हैं इंट्रा फर्म कंपैरिजन। लेकिन जब एक कंपनी अपनी दूसरी कंपनी से कंपेयर करती है तो उसको बोलते हैं इंटर फर्म कंपैरिजन। जैसे एक्स लिमिटेड कर रही है वाई लिमिटेड से, जेड लिमिटेड से या पूरी की पूरी इंडस्ट्री से, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्लास इंटर, इंटरनेशनल। इंटर मतलब दूसरा, दूसरी कंपनी, और इंट्रा मतलब सेम कंपनी। ओके, तो क्लास ये जो प्रोसेस है इसको क्लास आपने बिल्कुल नहीं पढ़ना है, तो इसको कोई जरूरत नहीं है पढ़ने की, आप अपने आप रीड करो बेहतर है, लेकिन कभी ये पूछा नहीं गया तो मैं टाइम इस पे नहीं लूंगा। आप लोग क्लास चाहो तो अपने आप पढ़ सकते हो। ये है क्या प्रोसेस ऑफ financial statements, किस तरीके से financial statements को स्ट्रक्चर दिया गया है। तो रीअरेंजमेंट करते हैं क्लास, हम लोग कंपेयर करते हैं, फिर एनालिसिस करते हैं, और एनालिसिस करने के बाद इंटरप्रेट करते हैं, मतलब कोई डिसीजन लेते हैं उसके लिए। ओके, अच्छा, अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है financial statements को एनालाइज करने का।
फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखो इतना सब आप पढ़ तो रहे हो, लेकिन पहला और दूसरा चैप्टर दोनों मिला के ही चार नंबर का आने वाला है। तो कई बार क्या होता है सिर्फ हेडिंग सब हेडिंग पूछ ली जाती है पहले चैप्टर से, इस चैप्टर से आता भी नहीं। तो मैं आपको एंड में बताऊंगा क्या क्या, तो बिल्कुल छोड़ के मत जाना, इतना तो जरूर करके जाना, इतना भी कर लोगे तो आपके अच्छा स्कोर हो जाएगा, ठीक है, मतलब छूटेगा कुछ भी नहीं, डोंट वरी। पर्पज या ऑब्जेक्टिव, तो सबसे पहली बात, हम लोग financial statements को एनालाइज क्यों करते हैं, ताकि हम ये जान सकें कि हमारी अर्निंग कैपेसिटी कितनी है, हम लोग एक्चुअल में कितना क्लास जो है वो अर्न कर रहे हैं, हमारी अर्निंग कैपेसिटी कितनी है, उस चीज को स्टडी करने के लिए हम क्या करते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस करते हैं। कंपनी को एनालाइज करते हैं, हमारी प्रॉफिट लॉस को, हमारी बैलेंस शीट को, हमारे नोट्स टू अकाउंट को, कैश फ्लो पोजीशन को, ताकि हम ये जान सकें कि हमारी प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है, हमारी अर्निंग कैपेसिटी कितनी है, कितना हम लोग कमा रहे हैं क्लास, और क्या हमारी कैपेसिटी है। इस चीज को स्टडी करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, financial statements को एनालाइज करते हैं। दूसरा, managerial efficiency. The financial statement analysis helps to identify the area where the manager have been efficient, कहाँ पे मैनेजर अच्छे से काम कर रहे हैं, the area where have been inefficient, कहाँ पे क्लास मैनेजर काम अच्छे से कर रहे हैं, कहाँ पे मैनेजर काम अच्छे से नहीं कर रहे। For example by using accounting ratios, हम अकाउंटिंग रेशियोज का यूज करेंगे, हम लोग देखेंगे चैप्टर फोर में कि कितने अलग-अलग वेराइटी के रेशियोज हैं जो अलग-अलग इंफॉर्मेशन देता है हमको। It is possible to analyze the, analyze the relative proportion of production, administrative and marketing expenses. Any favorable or unfavorable variation can be identified and reason thereof can be ascertained. अगर हमारा करंट uh, रेशियो ठीक है और हमारा डेट इक्विटी रेशियो ठीक नहीं है, तो हम चेक कर सकते हैं क्लास की लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी हमारी अच्छी नहीं है, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी हमारी अच्छी है, तो इसको इंप्रूव करने के लिए क्या-क्या किया जा सके, मैनेजर कहाँ पे एफिशिएंट है, कहाँ पे इनएफिशिएंट है। यानी कि हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज क्यों करते हैं, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को जानने के लिए और जो मैनेजरल एफिशिएंसी है उसको समझने के लिए। अगला है class company short term solvency और लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। बच्चों सॉल्वेंसी का मतलब यह है कि क्या अपने लाइबिलिटी की पेमेंट आप कर पाओगे, आप अपने कर्जे की पेमेंट अगर कर सकते हो तो आप सॉल्वेंट हो, और अगर आप लाइबिलिटी की पेमेंट नहीं कर सकते तो आप इंसॉल्वेंट हो। और शॉर्ट टर्म में आप पे कर सकते हो तो शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी, और लॉन्ग टर्म में पे करते हो तो लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। तो long term and short term solvency of an enterprise can be assessed by the basis of financial statement analysis. तो हम अगर financial statements को एनालाइज करें तो हम ये जान सकते हैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी। क्रेडिटर और supplier are interested to know the short term solvency. देखो जो क्रेडिटर हैं या जो हमें माल सप्लाई करते हैं वो ये देखना चाहते हैं कि कंपनी की लिक्विडिटी कैसी है, तीन महीने के अंदर कंपनी पे कर भी देंगे या नहीं कर पाएंगे। तो शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी को जानना चाहते हैं क्रेडिटर्स और सप्लायर कि भैया अगर मान लो कि मैं किसी से सामान खरीद रहा हूं उधार, तो वो ये जानना चाहेगा कि शॉर्ट टर्म में वो कंपनी की पेमेंट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। Okay, that is ability to meet short term liability. Debenture holder and lenders are interested to know the long term and short term solvency of enterprise. जो डिबेंचर होल्डर है जो डिबेंचर होल्डर है क्लास या जो लेंडर्स है जो लंबे समय के लिए क्लास हमको उधार देते हैं, वो ये जानना चाहेंगे क्लास लंबे समय में कंपनी पे कर पाएगी नहीं कर पाएगी, अपना ब्याज रेगुलर देगी कि नहीं देगी, अपना जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो देगी कि नहीं देगी, इस चीज़ को क्लास वो जानना चाहते हैं। तो कुल मिला के जो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी है किसी भी एंटरप्राइज की, उसको जानने के लिए हम लोग financial statements को एनालिसिस करते हैं। अगला class inter comparison. Inter comparison तो बता ही दिया क्लास, आप अपनी कंपनी की बैलेंस शीट को, अपनी कंपनी की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को आप किसी दूसरी कंपनी से कंपेयर कर सको, इसलिए आप financial statements का एनालिसिस करते हो। अगला है फॉरकास्टिंग एंड प्रिपेयरिंग बजट। भैया फॉरकास्टिंग का मतलब क्या होता है? फ्यूचर के लिए आज से प्लान बनाना, कल को कितना इन्वेस्ट करना है, कल को क्लास क्या होगा, क्या रिक्वायरमेंट है हमारी, कितने और काम हमको मिलेंगे, वर्कर एक्स्ट्रा रखना है, बजट बनाना है कल के लिए, ये सब हम लोग क्या करते हैं पहले से ही अपने फ्यूचर के बारे में सोच लेते हैं। That is called forecasting. भैया कोई सामान अगर मार्केट में बिक रहा है तो उसका प्रोडक्शन किसी न किसी अंदाजे पे तो चल रहा होगा ना कि मार्केट में हमारा इतना सामान बन के बिक जाएगा तो मैं इतना सामान बना के बेचूंगा। भाई एक समोसे की ठेली लगाने वाला पर्सन वो इतना तो ख्याल रखता है ना कि भाई मैं कितने समोसे बनाऊं ताकि मेरा आज भर में बिक जाए। तो उसी चीज़ की जो हम फॉरकास्टिंग करते हैं, कंपनी जो है उसी चीज़ के लिए जो डिसीजन लेती है फ्यूचर के लिए, दैट इज कॉल्ड फॉरकास्टिंग. तो फॉरकास्टिंग करना, बजट बनाना, ये सारी चीज़ें क्लास कहीं ना कहीं आपको मदद करता है financial statements के एनालिसिस करने में। अगला क्लास एक्सप्लेनेबल एंड अंडरस्टैंडेबल। जब आप financial statements को एनालाइज करते हो तो क्लास आप जो है सिंप्लीफाइड तरीके से चीज़ों को समझ सकते हो। अगर मैं बोलूँ कि पच्चीस हज़ार का आपका स्टॉक है, ठीक है, टोटल असेट है आपका पाँच लाख का, तो ये शायद आपको बेहतर समझ ना आए। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि पाँच लाख का जो है, अगर बोलूँ कि आपका जो स्टॉक है वो पाँच परसेंट है टोटल असेट का, तो ये आपको थोड़ा बेहतर समझ आएगा। तो जब हम लोग परसेंटेज निकालते हैं, जब हम कंपैरिजन करते हैं, तो वो थोड़ा सा बेहतर समझ में आता है। आप लोग क्रिकेट मैच तो देखते ही हो, तो क्रिकेट मैच में आपने देखा होगा जब स्कोर कार्ड अगर आता है, स्कोर वगैरह बताया जाता है, तो वहाँ पे कुछ डायग्राम बनाए जाते हैं ताकि डायग्राम से, चार्ट से, परसेंटेज से लोग अच्छे से समझ जाएं कि हाँ भाई क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, कौन सा खिलाड़ी किस तरफ ज़्यादा शॉट मार रहा है, वो परसेंटेज से बेहतर समझ आ जाता है। तो अगर हम financial statements को एनालिसिस करेंगे तो हम ईजिली एक्स, जो है उस चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं और अंडरस्टैंडिंग भी हमारी बेहतर होगी। क्लियर यहाँ तक? तो use of financial statement class, ये जो फाइनेंशियल ये यूज है, ये वाला टॉपिक क्लास आपको नहीं पढ़ना है तो आपको इसको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लेना क्लास, चीज़ें बहुत है, लेकिन मैं सच बताऊं तो इस चैप्टर से क्या-क्या पूछा जा सकता है मैं लिख देता हूं, जो आज तक क्लास पूछा गया है आप लोग वो सारी चीज़ें जरूर पढ़ लेना। सबसे पहली चीज़ आपको जो पूछा जाएगा वो है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल और डायनामिक, वर्टिकल एनालिसिस या स्टैटिक, ये पूछा जाएगा। इंट्रा और इंटर कंपैरिजन ये पूछा जाएगा। इससे बाहर कोई मतलब ही नहीं है पूछने का, इससे बाहर नहीं पूछ सकता क्लास, ये मैं बिल्कुल पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बोल रहा हूँ, ठीक है। हॉरिजॉन्टल डायनामिक, वर्टिकल स्टैटिक क्या होता है? तो हॉरिजॉन्टल मैंने बता दिया क्लास, नंबर ऑफ ईयर ज्यादा होते हैं, इसमें नंबर ऑफ ईयर एक ही होता है। ये डायनामिक है, कई साल रहते हैं, इसमें एक ही साल रहता है। इंट्रा कंपैरिजन, जब आप एक कंपनी की बैलेंस शीट को उसी की बैलेंस शीट से कंपेयर करते हो, इंटर आप किसी और से कंपेयर कर रहे हो, ये चीज पूछी जा सकती है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालिसिस करने के टूल कौन कौन से हैं? तो चार टूल बताए थे मैंने, comparative, common size, cash flow statement और अकाउंटिंग रेशियो। इसके अलावा क्लास इंटरनल यूजर कौन कौन से हैं, एक्सटर्नल यूजर कौन कौन से हैं, अभी जो हम पढ़ने वाले हैं, जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। बाकी financial statements के लिमिटेशंस, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिमिटेशन, तो इससे ज्यादा आप उम्मीद ही मत करो कि पूछा जाएगा, ये मैक्स टू मैक्स है। तो इन चीजों पे आपकी पकड़ अच्छी होनी चाहिए। अगर आपको ये सारी चीजें अच्छे से लर्न है तो इस चैप्टर से बिल्कुल छूटेगा नहीं आपका, डोंट वरी, ओके। तो मैंने बताया क्लास की कौन-कौन सी पार्टीज है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे इंटरेस्टेड है। मैनेजमेंट, ये क्लास इंटरनल है, क्यों? क्योंकि क्लास मैनेजमेंट कंपनी के अंदर रहते हैं और कंपनी के अंदर के लोग होते हैं और मैनेजमेंट को बहुत सारे डिसीजन, बहुत सारे स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेने होते हैं बिजनेस से रिलेटेड, बिजनेस के रिगार्डिंग। तो इसीलिए क्लास वो कंपनी के बैलेंस शीट, कंपनी की पी एंड एल को पूरा स्टडी करते हैं ताकि वो स्ट्रेटेजिक डिसीजंस को ले सके। दूसरा एम्प्लॉय और ट्रेड यूनियन, क्लास एम्प्लॉयज जानना चाहते हैं क्लास की कंपनी बोनस टाइम पे देती है कि नहीं, वर्किंग कंडीशन कंपनी की अच्छी है कि नहीं, सबको सैलरी वगैरह टाइम पे मिलता है कि नहीं, कंपनी प्रॉफिट शेयर करती है कि नहीं एम्प्लॉयज के साथ। ये सारी चीजें जो हैं वो कहीं ना कहीं एम्प्लॉयज और ट्रेड यूनियन स्टडी कर लेते हैं किसी भी कंपनी के बारे में, इसीलिए उनको बोलते हैं इंटरेस्टेड पार्टीज। शेयर होल्डर यानी कि ओनर, कंपनी के जो ओनर होते हैं यानी कि शेयर होल्डर्स, यानी कि जो कंपनी में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं कंपनी के ओनर्स, वो भी कहीं ना कहीं क्लास कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं कि भैया कंपनी कमा कितना रही है और अच्छा कमा रही है नहीं कमा रही है, उनका फायदा किस तरीके से हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो भाई सीधी सी बात है, जो मालिक है वो तो कंपनी के बारे में जानना ही चाहेगा ना कि भैया उसकी कैपिटल पर से क्या रिटर्न मिल रहा है, कितना कमा रहा है, वो तो जानना चाहेगा। तो ये तीनों कंपनी क्लास क्या होते हैं, अंदर के लोग होते हैं। पोटेंशियल इन्वेस्टर्स कौन होते हैं, जिन्होंने अभी हमारी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं किया है लेकिन वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहा है। अगर वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहा है तो जाहिर सी बात है वो हमारी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को स्टडी करेगा, वो हमारी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंटरेस्टेड होगा। ओके, सप्लायर और क्रेडिटर्स, बताओ क्लास सप्लायर कौन होते हैं, जो हमें माल सप्लाई करते हैं, हमें सामान बेचते हैं। हमारे क्रेडिटर्स वो हमारे बारे में क्यों जानना चाहते हैं क्लास, वो ये जानना चाहते हैं कि भैया हम लोग उनकी लायबिलिटी की पेमेंट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी, ऐसा तो नहीं है वो हमें सामान बेचे फिर हम इंसॉल्वेंट हो जाएं, उनकी लायबिलिटी की पेमेंट ना कर सके, डीले करे पेमेंट में। तो इसीलिए कोई भी क्रेडिटर या सप्लायर हमारे बारे में पहले कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेता है, financial statements को स्टडी करके तब जाकर वो क्लास क्या करता है, एनालिसिस करता है, भरोसा करता है, तब जाके वो हमको क्या करता है, सामान बेचता है। ओके, अगला class bankers and lenders, last में सारे डाउट ले लूंगा, डोंट वरी, अभी मुझे ये टॉपिक खत्म कराने दो। बैंकर्स और लेंडर, भैया जो बैंकर है, जो क्लास बैंकर है जो हम लोगों को लोन देता है, तो भैया जब तक वो हमारे बारे में स्टडी नहीं करेगा तो वो हमें लोन कैसे देगा? जब तक उसको ये भरोसा नहीं रहेगा कि हम उसके लोन के अमाउंट की और उसके प्रिंसिपल के अमाउंट की पेमेंट नहीं करेंगे, जब तक भरोसा नहीं रहेगा ना उसको कि पेमेंट नहीं करेंगे तो भैया लोन कैसे देगा वो? उसको भरोसा रहेगा पेमेंट कर सकते हैं तो ही वो लोन देगा। तो वो हमारे बारे में स्टडी करना चाहते हैं कि हम लोग लॉन्ग टर्म में पेमेंट करेंगे या नहीं करेंगे। कुछ रेशियोज होते हैं जो वो स्टडी करते हैं हमारी इन्फॉर्मेशन को लेकर। That is called class banker जो है वो आउटसाइडर है, एक्सटर्नल है, जो हमारी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंटरेस्टेड है। रिसर्चर, कुछ लोग क्लास रिसर्च करते हैं कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी पे, कंपनी कितना ग्रो कर रही है, अच्छा ग्रो कर रही है, खराब ग्रो कर रही है, उसके बारे में जानना चाहते हैं, इंडस्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं, रिसर्च करते हैं क्लास, अलग अलग टाइप की रिसर्च की जाती है, लोग जो इंटरेस्टेड हैं तो वो भी हमारे कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंटरेस्टेड रहते हैं। टैक्स अथॉरिटी, भाई सरकार को टैक्स लगाना है तो अगर सरकार को टैक्स लगाना है हम पे तो हमारे बारे में जानना पड़ेगा, हमारे financial statements को पढ़ना पड़ेगा, हमारा नेट प्रॉफिट को निकालना पड़ेगा और वो चेक करके नेट प्रॉफिट पे क्या करते हैं, टैक्स लगाते हैं। अगर हमने सही से नहीं बनाया है पी एंड एल अकाउंट तो ये अपने हिसाब से एक और पी एंड एल अकाउंट बनाते हैं जो कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 में लिखा गया है पूरा फॉर्मेट, उसको फॉलो करके ये लोग क्या करते हैं क्लास एक अलग से पी एंड एल बनाते हैं और उसमें जो नेट प्रॉफिट आता है उस पर ये लोग क्या करते हैं, टैक्स चार्ज करते हैं। सो टैक्स अथॉरिटीज जो हैं वो भी हमारे financial statements में क्या होते हैं क्लास इंटरेस्टेड रहते हैं। अगला कस्टमर, कस्टमर जो है वो ये जानना चाहता है कंपनी चलेगी नहीं चलेगी, प्रोडक्ट खरीदा, बड़े बड़े लाखों करोड़ों का प्रोडक्ट खरीदा और कंपनी कल को बंद हो गई, तो ये जानना चाहते हैं क्लास की लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कंपनी में करना सही है या नहीं है, ये सारी चीज़ें कस्टमर भी कंपनी के बारे में जानना चाहता है। तो यहाँ तक अगर किसी को कोई डाउट है तो क्लास मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, फटाफट क्लास एक एक करके पूछ लो। उत्कर्ष पूछो, क्या पूछ रहे हो?
है सर।
हाँ बोलते जाओ, हाँ बोलो बोलो।
हेलो। ये सप्लायर और क्रेडिटर जो एक्सटर्नल यूजर में आएगा ना?
हम्म, बिल्कुल एक्सटर्नल यूजर में आएगा सप्लायर क्रेडिटर, जो हमें माल सप्लाई करते हैं या जो हमको उधार सामान बेचते हैं वो क्रेडिटर्स है, वो एक्सटर्नल लोग हैं, कंपनी के अंदर के लोग थोड़ी होते हैं वो, वो तो बाहर के लोग हैं ना।
यस। यस सर, बस यही पूछना था सर।
ठीक,
सर
हाँ पूछो, किसको और पूछना है फटाफट पूछो,
सर अथॉरिटीज वाला पॉइंट बता दो।
सर
एक एक करके, पहले एक एक करके। गुरलीन आप बोलो पहले, क्या कुछ बोल रहे थे आप?
सर टैक्स अथॉरिटीज वाला पॉइंट बता दो।
देखो सरकार को ना हमारी प्रॉफिट पे टैक्स लगाना है, तो हमारा प्रॉफिट वो कैसे जानेंगे? हमारे पी एंड एल से ही तो जानेंगे ना हमारा प्रॉफिट एंड लॉस। तो हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उससे वो जानेंगे हमारा प्रॉफिट कितना है। तो टैक्स अथॉरिटी भी हमारे बारे में जानना चाहती है कि हमने कितना कमाया, क्योंकि उस कमाने के बेसिस पे वो क्या करेंगे, टैक्स चार्ज करेंगे। आप लोग चैट में पूछो, मल्टीपल वॉइस आ रहा है, आप लोग जिनको पूछना है फटाफट चैट पे, ठीक है। अनुष्का फटाफट चैट पे पूछो, यहाँ तक कोई डाउट है कि नहीं, या फिर एंड में देखते हैं जो भी आपका डाउट है, ठीक है।
बिल्कुल सरकार भी लिख सकते हैं रॉबिन, एक्सटर्नल में मैंने सरकार लिख सकते हो आप। वैसे जो टैक्सेशन अथॉरिटी होती है ना, आप इसको जो है वो गवर्नमेंट लिख सकते हो। हमने पढ़ा तो था ये सब, तो हमने पिछली क्लास के अंदर ही पढ़ा था, ऐसा भी नहीं कि कोई नया टॉपिक है। रिया, पोटेंशियल इन्वेस्टर मतलब जिन्होंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया लेकिन वो करना चाहते हैं। भाई मैं हूं, मैं कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता हूं तो कंपनी के बारे में जानूंगा ना, स्टडी करूंगा, तभी तो इन्वेस्ट करूंगा ना कंपनी में, तो उसको बोलते हैं पोटेंशियल इन्वेस्टर्स। चलो ये हमारा लास्ट टॉपिक है और इसके बाद हमारा चैप्टर पूरी तरीके से खत्म। इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बता दी हैं। और बच्चों अपनी कॉपी निकाल लो फटाफट, मैं जो बता रहा हूँ क्लास अभी बिल्कुल कोई क्लास कुछ भी और मत करो, कॉपी निकाल लो फटाफट। और कॉपी निकाल कर जल्दी से जरा क्लास हेडिंग डालो, limitations of financial statement analysis. ये आप सबको याद होना चाहिए अच्छे से कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के लिमिटेशंस क्या हैं। बच्चों देखो ये सेम चीज हमने पिछले जो चैप्टर है, जो फर्स्ट चैप्टर था हमारा, उसके अंदर भी हमने पढ़ा था। उसके अंदर हमने पढ़ा था फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है उसके लिमिटेशंस क्या हैं, और अब हम पढ़ रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के लिमिटेशंस क्या हैं। भाई financial statements में क्या कमी है, और ये क्या है क्लास, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस जो हम करते हैं उसमें क्या कमी है। ओके, तो हेडिंग है limitations of financial statement analysis. तो जो पहला लिमिटेशंस है वो है क्लास हिस्टोरिकल एनालिसिस। देखो बच्चों सुनो मेरी बात, कोई भी कंपनी में जब पैसे लगाता है तो वो ये जानना चाहता है कि आने वाले समय में हमको कितना रिटर्न मिलेगा, वो ये जानना चाहता है कि फ्यूचर में हम कितना कमाएंगे। लेकिन ये जो financial statements है वो बार-बार बताता है कि पिछले साल इतना कमाया, पिछले से पिछले साल इतना कमाया, पिछले से पिछले साल इतना कमाया, ये उसके बारे में बताता है। तो ये हमेशा हिस्ट्री को एनालिसिस करता है, फ्यूचर को नहीं, और जिसकी वजह से कंपनी में लोग जो है वो इंटरेस्टेड है फ्यूचर जानने के लिए, फ्यूचर में हमें कितना मिलेगा। लेकिन ये कहते हैं फ्यूचर की कोई गारंटी नहीं है, पिछले साल हमने बहुत अच्छा कमाया तो आप उम्मीद कर सकते हो, कर सकते हो, बट गारंटी नहीं है। तो हम इसमें जो एनालिसिस होता है वो होता है फर्स्ट पॉइंट आप डालना है हेडिंग में हिस्टोरिकल एनालिसिस। अगला ignore, ignore price level changes. Class देखो, the price level changes and purchasing power of money are inversely related, यानी कि बिल्कुल उल्टा रिलेशनशिप है। Change in the price level makes analysis financial statement different accounting is invalid because accounting records ignore the value of money. भैया आपने सन 2000 में 50 लाख की एसेट खरीदी थी, आज कीमत 10 करोड़ है उसकी। सन 2000, आज 2020 है भाई, 20 से 20 साल बाद इसकी कीमत जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, या 1 करोड़ मान लो या 2 करोड़ मान लो, प्रॉपर्टी की कीमत तो बढ़ी होगी। लेकिन आपकी समस्या यह है कि आप इसको कॉस्ट पे ही दिखाते हो, तो जो भी प्राइस में, प्राइस लेवल में जो भी चेंजेस आया, आपकी प्रॉब्लम यही है कि आप अकाउंट्स में उन चेंजेस को इग्नोर करते हो क्लास, उन चेंजेस को नहीं दिखाते। जो आपने पहले खरीदा कॉस्ट पे, आप उसी पे ही चीजों को दिखाते हो। समझ रहे हो बात को?
तीसरा क्या है? पहला क्या था बताओ जरा, हिस्टोरिकल एनालिसिस। पहला हिस्टोरिकल एनालिसिस याद करते चलो साथ साथ। दूसरा क्या बताया क्लास मैंने, इग्नोर प्राइस लेवल चेंजेस, ठीक है। थर्ड है <clears throat> क्वालिटेटिव एस्पेक्ट। आप सबको पता है कि अकाउंटिंग में हम सिर्फ और सिर्फ उन्हीं चीजों को रिकॉर्ड करते हैं जिसकी वैल्यू मनी में मेजर की जा सकती है, यानी जिन चीजों की कीमत हम पैसों में मेजर नहीं कर सकते उनको हम लोग रिकॉर्ड नहीं कर सकते। सो अकाउंटिंग जो है वो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस जो है वो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट को इग्नोर करता है, लाइक, लाइक आपकी quality of staff, public relation, आपका मैनेजमेंट, आपके अच्छे एम्प्लॉयज, इन सब में क्लास इन सब की कोई भी वैल्यू नहीं है, जबकि एक्चुअल में क्लास इनकी बहुत इंपॉर्टेंस है, बहुत वैल्यू, लेकिन कोई इनकी मनी वैल्यू नहीं है, इसलिए अकाउंट्स में इनको रिकॉर्ड नहीं करते। अगला है class suffer from the limitations of financial statements, यानी कि अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ही कमी है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की जो एनालिसिस है वो भी सही से नहीं हो सकती। अगर रिपोर्ट ही गलत है तो आप जो स्टडी करोगे, जो एनालिसिस करोगे वो भी आपका गलत ही होगा। Analysis of financial statement is based on the information given the financial statement. तो हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट को जो एनालाइज करते हैं वो उस इंफॉर्मेशन पे करते हैं जो financial statements में दी हुई है। Hence this analysis suffer from all such limitations. तो जो लिमिटेशंस financial statements में थी तो उस एनालिसिस में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस है उसमें भी सेम वही लिमिटेशन रहने वाला है। कहने का मतलब क्या है, अगर आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही से नहीं बनाया, उसमें प्रॉब्लम है, तो financial statements का जो एनालिसिस होगा वो भी भरोसेमंद नहीं होगा, वो भी रिलायबल नहीं होगा। नॉट फ्री फ्रॉम बायस्ड, कहने का मतलब क्या है कि बहुत सारी जगह ऐसी होती है अकाउंटिंग के अंदर जहां पे दो अलग-अलग मेथड है, लाइक स्ट्रेट लाइन मेथड या डब्ल्यूडीवी मेथड। अकाउंटिंग करने के दो मेथड है डेप्रिसिएशन अकाउंटिंग के। तो अगर एक मैनेजर कहता है कि भाई एसएलएम मेथड अपनाओ, एक मैनेजर कहता है डब्ल्यूडीवी, तो दोनों के बीच में कहीं ना कहीं भेदभाव होगा, दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े होंगे, कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, क्योंकि क्लास दो मेथड है तो इसमें कहीं ना कहीं क्लास एक मेथड एक बोलेगा ये लगाओ, दूसरा वो बोलेगा दूसरा मेथड लगाओ, और लगाना एक ही मेथड है। इसी तरीके से क्लास इन्वेंट्री वैल्यूएशन के भी क्लास अलग-अलग मेथड है, तो वहाँ पे लड़ाई हो सकती है, मैनेजर्स के बीच में अनबन हो सकता है कि कौन सा मेथड लगाया जाए। अगला है class variation in accounting practices. For inter firm comparison it is necessary to follow the firm not very significantly as there may be variation in accounting practices followed by different firm. भैया जब अलग-अलग कंपनी से आप कंपैरिजन कर रहे हो, क्या पता उनकी पॉलिसी अलग हो, उन्होंने अलग-अलग पॉलिसी अपनाई हो। जैसे आपने एसएलएम लगाया है, उन्होंने डब्ल्यूडीवी लगाया हो, तो जैसे मान लो एग्जांपल लेता हूँ, आपके घर के बगल में एक बच्चा रहता है जो आर्ट्स स्ट्रीम से है, जो आर्ट्स से पढ़ाई करता है, और मान लेते हैं कि ऐसे लोगों की, हालांकि ये ट्रुथ बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन लोगों की मेंटेलिटी ऐसी कि आर्ट्स में ज़्यादा बच्चों के नंबर आ जाते हैं आसानी से, आर्ट्स के बच्चों के, ठीक है, एज कंपेयर टू कॉमर्स, और कॉमर्स से कम नंबर आते हैं साइंस में, ये कंपेरिजन होता है। और आप कॉमर्स से आप क्या है अस्सी परसेंट, आपके घर वाले बोल रहे हैं भैया देखो तुम्हारे पड़ोसी के नब्बे परसेंट आए हैं, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे नहीं भैया स्ट्रीम अलग है, आप बोलोगे उससे आप मेरे कंपेरिजन मत करो, वो आर्ट्स स्ट्रीम है मैं कॉमर्स स्ट्रीम हूँ, समझ रहे हो बात को? तो इस सिचुएशन में क्या होता है, जब अलग अलग कंपनी अलग अलग मेथड अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस को अलग अलग फॉलो करती है, तो उस सिचुएशन में आप कंपैरिजन जो है वो पॉसिबल नहीं है, दूसरी कंपनी से कंपेयर करना पॉसिबल नहीं है। इंट्रा तो है लेकिन इंटर कंपैरिजन जो है पॉसिबल नहीं है। तो आपको जो ये लिमिटेशन दिखाई जा रही है ना, सबसे पहला क्या है बताओ जरा, हिस्टोरिकल एनालिसिस, दूसरा ignore price level changes, qualitative aspect ignore, उसके बाद class suffer from the limitation of financial statement, not free from bias. तो ये जो भी क्लास आप पॉइंट्स पढ़ रहे हो, इनमें से क्लास कोई एक दो पॉइंट अगर स्किप भी कर दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको कोई भी चार पॉइंट अच्छे से लर्न कर लेना है, एनी फोर पॉइंट आप अच्छे से लर्न कर लो, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप सारा ही लर्न करो, क्योंकि क्या पता कभी कभी ना किसी एक पॉइंट से पूछ लिया आता है। विंडो ड्रेसिंग क्या होता है, हमने पिछली क्लास में ही पढ़ा था। जब आप अपने financial statements में कुछ नेगेटिव एलिमेंट्स को इग्नोर कर देते हो, आप नेगेटिव चीज़ों को नहीं दिखाना चाहते, कुछ ऐसी नेगेटिव चीज़ें जिनको आप financial statements नहीं दिखाना चाहते, आप उसे छुपा देते हो ताकि आपका पब्लिक की नज़रों में गलत इंप्रेशन ना पड़े, तो उसको बोलते हैं limitations, window dressing limitation. Window dressing refers to presentation of better financial position than what is actually by manipulating. आप बुक्स को मैनिपुलेट करते हो, आप झूठी मूठी चीज दिखाते हो या गलत इंफॉर्मेशन देते हो ताकि यूजर्स को लगे कि यार कंपनी तो बहुत अच्छी है, कंपनी बहुत अच्छा चल रहा है, हम पैसा और लगाएं या इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू रखें, लेकिन रियल में वो चीज़ नहीं है क्योंकि कंपनी ने जो विंडो ड्रेसिंग की है उसकी वजह से आपको ऐसा दिख रहा है। तो ये लिमिटेशन है financial statements एनालिसिस की। अगला है class identify symptom. Financial statement analysis identify symptom of problems but does not offer its diagnosis. देखो यार financial statements हमें ये तो बताया जाता है कि प्रॉब्लम क्या है, कि कंपनी शॉर्ट टर्म में नहीं चल पाएगी, कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी कम है, कंपनी का रिटर्न कम है, लेकिन उसको बढ़ाया कैसे जाए, उसको ठीक कैसे किया जाए, उसकी रेमेडीज क्या क्या है, उसका इलाज क्या है, वो चीज़ कभी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस नहीं बताता है। एनालिसिस करके आप सिर्फ प्रॉब्लम्स को जान सकते हो, लेकिन उसके सॉल्यूशन की कोई बात यहाँ पे नहीं होती है। तो इन पॉइंट्स में क्लास कम से कम चार पाँच पॉइंट आप बहुत अच्छे से लर्न कर लेना। और मैं रिपीट कर रहा हूँ अगेन कि जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इस पूरे चैप्टर में वो यही है। नोट्स क्लास मैंने बुक के आपको भेज दिए, जिनके पास टी एस गिरवाल की किताब है उसमें सेम टू सेम यही चीज़ है सेकंड चैप्टर में, तो आप उसको अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना, और कोई भी डाउट कोई दिक्कत परेशानी हो तो क्लास आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये चैप्टर हमारे यहाँ पे फिनिश। नेक्स्ट क्लास में थर्ड चैप्टर हम पढ़ेंगे जो कि कंपैरेटिव और कॉमन साइज है, और वहां से सारा का सारा न्यूमेरिकल पोर्शन चालू हो जाएगा, ओके।